नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको ba 1st year के 2nd semester में आपका जो सब्जेक्ट है hindi sahitya है उसके अंदर कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो भी क्वेश्चन दूंगा उसको नोट करिएगा। और जितने भी स्टूडेंट ba 1st year के अंदर है जिनका 2nd semester के एग्जाम होने वाला है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि उनको कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूं। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बताऊंगा। सो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और जो क्वेश्चन समझ में ना आए उसके ऊपर कमेंट करिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, पारिभाषिक शब्दों की विशेषताएं बतलाइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो पारिभाषिक शब्द होते हैं, यहाँ पे आपको पारिभाषिक शब्दों की विशेषता बताना है कि पारिभाषिक शब्दों की क्या विशेषता होती है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पत्राचार की परिभाषा दीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो पत्राचार होता है, यहाँ पे आपको पत्राचार की परिभाषा लिखना है, यानी कि पत्राचार की परिभाषा आपको देना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यापारिक पत्र क्या होते हैं। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि व्यापारिक पत्र क्या होते हैं, यहाँ पे आपको व्यापारिक पत्र के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, अधिसूचना का क्या आशय है। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि अधिसूचना का क्या आशय है, यहाँ पे आपको बताना है कि अधिसूचना का मतलब क्या होता है, अधिसूचना का आशय क्या होता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, टिप्पण के प्रकारों को संक्षेप में बतलाइए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो टिप्पण होता है, टिप्पण कितने प्रकार का होता है, यहाँ पे आपको टिप्पण के प्रकारों को संक्षेप में बतलाना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, संक्षेपण विधि क्या है। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि संक्षेपण विधि क्या है, यहाँ पे आपको संक्षेपण विधि के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, विश्व कंप्यूटर सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो विश्व कंप्यूटर सुरक्षा दिवस है, विश्व कंप्यूटर सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है, यहाँ पे आपको विश्व कंप्यूटर सुरक्षा दिवस के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, सुपर मिनी कंप्यूटर का वर्णन कीजिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो सुपर मिनी कंप्यूटर होता है, यहाँ पे आपको सुपर मिनी कंप्यूटर के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ब्लॉगर का क्या अर्थ है। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो ब्लॉगर होता है, ब्लॉगर का क्या मतलब होता है, यहाँ पे आपको ब्लॉगर का मतलब बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ई ज्ञान कोश क्या है।
दसवां क्वेश्चन कह रहा है कि ई ज्ञान कोश क्या है, यहाँ पे आपको ई ज्ञान कोश के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपके ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन होता है, यहाँ पे आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, वर्ल्ड वाइड वेब क्या है स्पष्ट कीजिए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो वर्ल्ड वाइड वेब होता है, वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है, यहाँ पे आपको स्पष्ट करना है कि वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। और ये दोस्तों टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे अति लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछेंगे। अब आगे हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, कार्यालय हिंदी के विभिन्न प्रकारों को संक्षेप में बताइए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो कार्यालय हिंदी है, यहाँ पे आपको कार्यालय हिंदी के विभिन्न प्रकारों को संक्षेप में बतलाना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, भारत में पारिभाषिक शब्दावली किस भाषा में है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो पारिभाषिक शब्दावली है, यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में पारिभाषिक शब्दावली किस भाषा में है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, उपसर्ग से पारिभाषिक शब्दों का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है जो उपसर्ग होता है, उपसर्ग से पारिभाषिक शब्दों का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। यहाँ पे आपको बताना है कि उपसर्ग से पारिभाषिक शब्दों का निर्माण किस प्रकार किया जाता है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, व्यक्तिगत औपचारिक पत्र या कामकाजी पत्र से क्या अभिप्राय है। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो व्यक्तिगत औपचारिक पत्र होता है या जो कामकाजी पत्र होता है, यहाँ पे आपको व्यक्तिगत औपचारिक पत्र या कामकाजी पत्र के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, आदेश की अवधारणा स्पष्ट कीजिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो आदेश होता है, यहाँ पे आपको आदेश की अवधारणा को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, संक्षेपण की क्या विशेषताएं हैं स्पष्ट कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है जो संक्षेपण होता है, यहाँ पे आपको संक्षेपण की विशेषता बताना है कि संक्षेपण की क्या विशेषता होती है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, कंप्यूटर में हिंदी के भविष्य का वर्णन कीजिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी का भविष्य है, यहाँ पे आपको कंप्यूटर में हिंदी के भविष्य का वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, ईमेल का क्या उपयोग है। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो ईमेल होता है, ईमेल का क्या उपयोग होता है, यहाँ पे आपको ईमेल के उपयोग के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी वेबसाइट तथा वेबसाइटों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। नौवां क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी वेबसाइट होता है तथा जो वेबसाइट होता है, यहाँ पे आपको हिंदी वेबसाइट तथा वेबसाइटों पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, अंतर्जाल के अवयव लिखिए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो अंतर्जाल होता है, यहाँ पे आपको अंतर्जाल के अवयव लिखना है कि अंतर्जाल के कौन कौन से अवयव होते हैं। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, परिकल्पना परीक्षण से आप क्या समझते हैं।
ग्यारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो परिकल्पना परीक्षण होता है, परिकल्पना परीक्षण से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे आपको परिकल्पना परीक्षण के बारे में बताना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी कंप्यूटर टंकण को संक्षेप में बतलाइए। बारहवां क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी कंप्यूटर टंकण होता है, यहाँ पे आपको हिंदी कंप्यूटर टंकण को संक्षेप में बतलाना है। तो ये दोस्तों टोटल आपके बारह क्वेश्चन होंगे जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछेंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न दिया हुआ है, कार्यालय हिंदी के स्वरूप एवं संकल्पना की समीक्षा कीजिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है जो कार्यालय हिंदी होता है, यहाँ पे आपको कार्यालय हिंदी के स्वरूप के बारे में बताना है और उसके संकल्पना की समीक्षा करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, पारिभाषिक शब्दावली को परिभाषित कीजिए, पारिभाषिक शब्दावली के स्वरूप को स्पष्ट कीजिए। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है जो पारिभाषिक शब्दावली होता है, यहाँ पे आपको सबसे पहले पारिभाषिक शब्दावली को परिभाषित करना है, उसके बाद आगे आपको पारिभाषिक शब्दावली के स्वरूप को स्पष्ट करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, कार्यालयों के नाम तथा पदनाम से संबंधित अंग्रेजी शब्दों की पारिभाषिक शब्दावली के उदाहरण प्रस्तुत कीजिए। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है कि जो कार्यालयों के नाम तथा पदनाम से संबंधित अंग्रेजी शब्द होते हैं, यहाँ पे आपको कार्यालयों के नाम तथा पदनाम से संबंधित अंग्रेजी शब्दों की परिभाषिक शब्दावली के उदाहरण प्रस्तुत करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, कार्यालय ज्ञापन तथा परिपत्र पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। चौथा क्वेश्चन कह रहा है जो कार्यालय ज्ञापन होता है तथा जो परिपत्र होता है, यहाँ पे आपको कार्यालय ज्ञापन तथा परिपत्र पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, प्रेस विज्ञप्ति पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है जो प्रेस विज्ञप्ति होता है, यहाँ पे आपको प्रेस विज्ञप्ति पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, टिप्पण लेखन किसे कहते हैं, टिप्पण लेखन की विशेषताओं का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। छठा क्वेश्चन कह रहा है कि टिप्पण लेखन किसे कहते हैं, यहाँ पे आपको सबसे पहले टिप्पण लेखन के बारे में बताना है, उसके बाद आगे आपको टिप्पण लेखन की विशेषताओं का उदाहरण सहित वर्णन करना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पलवन का क्या अर्थ है, पलव का सामान्य परिचय देते हुए इसके सिद्धांतों पर प्रकाश डालिए। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि पलवन का क्या अर्थ है, यहाँ पे आपको सबसे पहले पलवन का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको पलव का सामान्य परिचय देते हुए इसके सिद्धांतों पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, हिंदी ब्लॉग एवं वेबसाइट पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। आठवां क्वेश्चन कह रहा है जो हिंदी ब्लॉग होता है एवं जो वेबसाइट होता है, यहाँ पे आपको हिंदी ब्लॉग एवं वेबसाइट पर संक्षिप्त में टिप्पणी लिखना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, ई पुस्तकालय का क्या अर्थ है, ई पुस्तकालय के महत्व, लाभ तथा हानि पर प्रकाश डालिए। नवा क्वेश्चन कह रहा है जो ई पुस्तकालय होता है, यहाँ पे आपको सबसे पहले ई पुस्तकालय का अर्थ बताना है, उसके बाद आगे आपको ई पुस्तकालय के महत्व, लाभ तथा हानि पर प्रकाश डालना है। अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लास्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पोस्टर निर्माण से आप क्या समझते हैं, डिजिटल पोस्टर निर्माण को विस्तार से समझाइए। दसवां क्वेश्चन कह रहा है जो पोस्टर निर्माण होता है, सबसे पहले आपको बताना है कि पोस्टर निर्माण से आप क्या समझते हैं, उसके बाद आगे आपको डिजिटल पोस्टर निर्माण को विस्तार से समझाना है। तो दोस्तों ये टोटल आपके दस क्वेश्चन होंगे जो आपसे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको लघु उत्तरीय प्रश्न, अति लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया।
आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को वहीं पे स्किप करता हूँ और मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।